देखिए, हम विधायक लोग बड़े इस बात का चिंतित हैं। जब हमारे देश में इतिहास कहता है कि अंग्रेजों ने जब आया तो सबसे पहले पावरफुल लोगों को टारगेट किया, जितने देश के राजा और महाराजा थे उनको टारगेट किया और उनको मजबूर कर दिया कि हमारे आधिपत्य आप स्वीकार करें और नहीं तो हम आपको ऊपर चढ़ाई करेंगे। और ऐसा करके लोगों ने पूरे देश में कब्जा कर लिया, साढ़े तीन सौ साल हमारे देश को गुलाम बना दिया। उसी तरह से आज के डेट में जो desi angrez कहें, जिसको भारतीय जनता पार्टी देसी अंग्रेजों को कहते हैं हमारे Chhattisgarh में, जिनका नागपुर से मुख्यालय है, उनका संचालन होता है। और वो लोग क्या कर रहे हैं कि जितने हमारे विधायक हैं, मंत्री हैं, जितने राजा हैं, महाराजा हैं, सभी के यहाँ आरएसएस के लोग जा रहे हैं और उनको गुमराह करने का काम कर रहे हैं। लगातार इन लोगों ने हमारे Madhya Pradesh को महाराजा को टारगेट किया, वहाँ की सरकार हमारी चल रही कमलनाथ जी की सरकार, Congress सरकार को उन्होंने गिराने का काम किया। और Punjab को भी महाराजा को और वहाँ के पावरफुल लोगों को टारगेट किया, सारे लोगों को फोड़ने का काम किया। फूट डालो नीति राज करो वाली नीति अपना रहे हैं पर desi angrez लोग अंग्रेजों की तरह तर्ज पे, तो उन्होंने भी हमारे सरकार को अस्थिर करने का काम किया। अब वहाँ सरगुजा के महाराज TS Singh Deo साहब हैं, उनको भी लगातार चार महीना से आरएसएस के लोग उनके आगे पीछे सारे समर्थकों उनके TS Singh Deo साहब को और उनके समर्थकों के आगे पीछे आरएसएस के लोग लगे हुए हैं कि अलूल जलूल बयान दिलवा रहे हैं। सारी बातें के बाद भी उस्काने भड़काने का काम करें, लेकिन सरगुजा महाराज बहुत विद्वान है, होशियार है, इस तरह का काम नहीं कर सकता है। और जब इनको ये समझ में आ रहा है तो उनके समर्थकों को पकड़ रहे हैं, और उससे भी जब समझ में नहीं आ रहा है तो ये कई तरह के मीडिया में कई तरह की पोस्ट कर रहे हैं ताकि Chhattisgarh की जनता भड़क जाए, अस्थिर हो जाए, इस तरह के माहौल क्रिएट कर रहे हैं। इसलिए किसी भी तरह का हर बात की जवाब देने के लिए हमारे Chhattisgarh की तीन करोड़ जनता और सत्तर हमारे Congress के विधायक और हाईकमान के आशीर्वाद से सक्षम है और देते रहेंगे। इनके देसी अंग्रेजों के मंसूबे पूरे नहीं होंगे।